Hey everyone, welcome to home creativity with Suchi and मैं हूँ सुचित्रा। तो कैसे हैं आप सब, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज मैं शेयर कर रही हूँ French fries की रेसिपी। तो इसके लिए मैंने बड़े साइज़ के आलू ले लिए हैं। तो बड़े बड़े आलू लीजिए आप और उसे अच्छी तरह धो के फिर पीलर से इसे पील कर लेना है। पूरी तरह से छिलका निकाल लेना है। और बड़े आलू लेने से French fries बहुत अच्छे बनेंगे, दिखेंगे भी बहुत अच्छे। तो इस तरह से पूरी तरह छिलका निकाल के और फिर इसे कट करना है लंबे लंबे टुकड़ों में, इस तरह से मोटे और लंबे टुकड़े। तो मैं आपको अभी कट करके भी दिखा देती हूँ। इसे काट के हमें पानी में डालना है, नहीं तो आलू काला पड़ जाएगा। तो इस तरह से पहले गोल स्लाइसेस कट करें और फिर लंबे लंबे टुकड़ों में कट कर दें। काटने के बाद इसे पानी में रख दें और उसके बाद हमें इसे बॉईल करेंगे। तो बॉईल पूरी तरह नहीं करेंगे, पहले हम पानी को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे जब वो खौलने वाला होगा। फिर आंच धीमी करके हमें इसमें ये French fries को डाल देना है। तो इसे हमें भाप से पकाना है। तो पहले तो मैं इसे धो के निकाल रही हूँ प्लेट में। ये देखिए, मैंने तीन बड़े आलू ले लिए हैं। तो ये गर्म पानी है, बिल्कुल बॉईल होने वाला है। उसमें मैंने आधा चम्मच नमक डाल दिया है और अब ये कटे हुए पोटैटोज़ डाल देना है। फिर इसे मैं ढक्कन लगा दूँगी और आंच धीमी कर दूँगी। इसे तेज़ आंच पे नहीं पकाना है, बिल्कुल हमें इसे हल्का सा बस पकाना है, बॉईल नहीं करना है। तो आंच धीमी करके और तीन से चार मिनट पकाने के बाद ये देखिए मैंने निकाल लिया है छन्नी में। अब इसे हमें फ्रीज करना है। तो एक घंटा फ्रीज़र में आप इसे रख दीजिए और उसके बाद आप देखेंगे कि ये बिल्कुल सेट हो गया है। तो एक घंटे से कम नहीं रखिए, पूरा एक घंटा या उससे थोड़ा ज़्यादा आप फ्रीज़र में रख सकते हैं। अब तेल अच्छा गर्म हो गया है। अब इसमें हमें पोटैटोज़ डालना है और ये दो बार में फ्राई होगा। पहली बार में हमें इसे हल्का गोल्डन करना है। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा इसमें डाल के आपको दिखा रही हूँ। थोड़े से पोटैटोज़ मैंने डाले हैं और हल्का सा बादामी होने पर इसे निकाल लिया है। अब इसे मैं पहले ठंडा करूँगी पंखे की हवा में और फिर इसके बाद इसे दोबारा से फ्राई करूँगी, तब ये क्रिस्प होगा। अभी फ़िलहाल ये क्रिस्प नहीं हुआ है।
तो इसी तरह से मैं सेकंड बैच भी डाल रही हूँ। और आँच मीडियम रखना है, तेल को अच्छी तरह से गर्म करके ही आप इसे फ्राई कीजिए। तेल ठंडा नहीं होना चाहिए और आँच को धीमी नहीं रखिए। तो ये देखिए, पंखे की हवा में मैं इसे ठंडा कर रही हूँ और अब इसे दोबारा हम तलेंगे। तो उसी सेम तेल में, सेम पैन में ही मैं वापस से इसे डाल रही हूँ। तेल गरम है और आँच मीडियम रखते हुए इसे चलाते चलाते हुए पकाना है और एकदम अच्छा बिल्कुल गोल्डन कलर आ जाना चाहिए। बहुत ही अच्छे से एक रेडिश कलर आ जाएगा। तो लाल होने तक हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है। लगातार चलाते रहें और इसे हम निकालेंगे एक छन्नी में टिश्यू लगा के, तो जो एक्स्ट्रा तेल होगा वो नीचे निकल जाएगा। तो ये देखिए बहुत सुंदर सा कलर आ गया है और ये काफ़ी क्रिस्प हो जाता है। तो एक बात का ध्यान रखें कि जब हम इसे भाप पे पकाते हैं तो ज़्यादा ना पकाएं, बिल्कुल हल्का सा पकाएं। तीन से चार मिनट बहुत है इसे ढक्कन लगा के पकाने के लिए और फिर इसे दो बार फ्राई करना है। ये देखिए अब ये इसका कलर भी आ गया और बिल्कुल क्रिस्प हो गया है। तो आप भी इसे ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा। तो मैं मिलती हूँ नए वीडियो में, तब तक टाटा।